चलिए स्टूडेंट, हम लोग प्रश्न संख्या ग्यारह को सॉल्व करते हैं। देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह में क्या कहा जा रहा है, आकृति तीन दशमलव दो सात में कोण सी ज्ञात कीजिए यदि रेखा ए बी, जो हमारी भुजा ए बी और समांतर है डी सी के, ये जो भुजा आप ए बी देख रहे हो ये समांतर है किसके, सी डी की। भुजा ए बी समांतर है सी डी के। अब हमें यहाँ पर ये जो कोण सी, हमें इस कोण सी का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो कैसे ज्ञात करोगे, लिखे हैं, लिखिए चतुर्भुज ए बी सी डी में, ए बी सी डी में दिया है ए बी समांतर डी सी है, जो ए भुजा ए बी है वो डी सी के समांतर है। अब स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान से देखिए, जब ए बी डी सी के समांतर है, ये जो बी सी है ये किस तरीके से वर्क कर रही, तिर्यक छेदी रेखा की तरह से। देखिए भाई कुछ इस तरीके से है, ठीक है। और हमें कोण सी का मान ज्ञात करना है। को आप लोग जानते हैं तिर्यक जो छेदी रेखा होती है उसके एक ही तरफ बने अंतःकोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो यहां से एंगल सी प्लस एक सौ बीस डिग्री वो हमारा बराबर किसके होगा, एक सौ अस्सी डिग्री के। लिख लीजिए, चूंकि तिर्यक छेदी रेखा रेखा के एक ही तरफ बने बने अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। या फिर स्टूडेंट देखिए, ये जो चतुर्भुज है सम्मुख भुजा का एक युग्म क्या है, आप बताइए। सम्मुख भुजा का एक युग्म क्या है, समांतर है। तो ये हमारी आकृति किसकी होगी, समलंब की। और हम जानते हैं जो समलंब होता है, समलंब के जो आसन्न कोण है एंगल बी और एंगल सी का योग कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा, ठीक है। तो ऐसे भी आप कर सकते हो, एंगल बी एंगल सी का योग एक सौ अस्सी डिग्री होगा। चलिए यहाँ से एंगल सी क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री, ए प्लस एक सौ बीस इधर आएगा तो माइनस एक सौ बीस डिग्री हो जाएगा, और एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस घटाया तो कितना आ गया, साठ डिग्री। तो जो हमारा एंगल सी है, एंगल सी का मान क्या आ गया, साठ डिग्री। यही हमारा आंसर हो गया।